ओम शान्ति 15 मार्च 2020 रिवाइज मुरली है जो बाबा ने 11 दिसंबर 1985 को सुनाई थी आव्यक्त बाब दादा आज विशे हमारे साथ सेयर कर रहे हैं सच्चे सिवाधारी की निशानी क्या है जो वास्तों में सच्चा सच्चा सिवाधारी है उसकी निशानी क्या होगी हर एक बच्चे में तीन विशेष्टाइं बाबा ने देखी है हर एक बच्चा तीन विशेष्टाओं में कहां तक संपन बना है वो तीन विशेष्टाइं हैं सने, सयोग, अर्थात सहजयोग सने जिसको बाबा से प्यार है तो नेचरल बाबा का कहना वो मानेगा जो बाबा के यग में सयोगी बनेगा वो सहजयोगी भी होगा और जब वो अपनी गुणों को, विशेष्टाओं को अपने जीवन में स्वेम भी अनवाव करेगा और दुसरे भी अनवाव करेंगे तो वो शक्ती स्वरूप बनेगा चलते फिरते वो फिर क्या दिखाये देगा चैतन्ये, लाइट हाउस और माइट हाउस अब ये हमी बनना है ये हमारे जीवन का लक्ष है हम बाबा के बच्चे बने हैं हर एक में ये तीन विशेष्टाइं हैं काम या ज़्यादा नमबर वार्टों सब हैं और उसको जब जितना जो धार्ण करेगा उतना ही वो लाइट हाउस और माइट हाउस बनेगा जिसे बाबा ने सार में समझाया कि बच्ची जब आप इन विशेष्टाओं को अनभो करते हो इन शक्तियों को देने वाले बनते हो तो क्योंकि बाबा है दाता तो दाता के बच्चे हम क्या बन जाते हैं हर आत्मा को भरपूर करने वाले जो भी आत्मा हमारे पास आए हम उसे ज्ञान से गुणों से क्या कर दें भरपूर कर दें हर आत्मा को भरपूर करने वाले और हर खजाने को सिवा में जो भी उसके पास खजाना है वो सिवा में लगा दे तन, मन और धाद बाबा कहते हैं यह मैंने तुम्हें दिया है अपना भाग्य बनाने के लिए इसको आप सिवा में लगाओ हर समय बृधी को पाने वाले अपने में धारण भी करना है और हर समय हमने उसको वृधी में भी पाना है सदा बाब द्वारा प्रभू देन समझे कि जो कुछ भी मेरे पास है वो प्रभू की देन है और वो मैंने सब को देनी है प्रभू प्रसाद देने वाले और वो मैंने सब को देना है उसे अपने पास रखना नहीं है वो मैंने सब को दे देना है सदा हर एक की तरफ इशारा सदा इशारा दे एक रस बनाने वाले जो भी उनके पास आए उनको इशारा दे कर एक रस बना देने वाले ऐसे सदा सरु के सच्चे सिवा धारी जो सब की सेवा करने वाले सार है अच्छा कुमारियों के परती बाबा ने कहा बाप दादा की सदा नजर कुमारियों पर है स्वेम को क्या बनाती है ये उनके उपर है लेकिन बाप दादा सभी को विश्व का मालिक बनाने आये हैं सदा विश्व के मालिक पन की खुशी और नशा रहे सदा अथक सिवा में आगे बढ़ते रहो अच्छा आज का वर्दान है करणहार बाप करावनहार की करावनहार बाप है और करवनहार की स्मृति से बाबा हमें करवा रहा है, करवनहार बाबा हम करवनहार बच्चों से करा रहा है, ये स्मृति रहे तो लाइट के ताजधारी बन जाएगे, क्योंकि करम कराने वाला तो बाबा है, मैं तो निमित करने वाला हूँ, अगर ये याद रहता है, तो सद लाइट के ताजधारी अथाद एक दम खलके बे फिकर बाशा बन जाते हैं बस बाप और मैं तीसरा न को जब ये होता है कि मैंनी केवल बाप का कहना मानना है और किसी की बात को मैंने सुनना नहीं है इसके जब हम अनभूती आ जाती है तो सहज बे फिकर बाशा बन जाते हैं जो ऐसे बाश्या बनते हैं वही माया जीत कर्म इंद्रिय जीत और प्रकृति जीत बन जाते हैं लेकिन यदि कोई गलती से भी किसी भी व्यर्थ भाव को अपने उपर बोज उठा लेते तो ताज की बजाए फिकर के अनेक टोकरे सिर्फ पर आ जाते बजाए इसके के हलका एक दाम हलके फुलके परिष्टा जीवन बने भारी बुज उठाने वाले बन जाते हैं आज का स्लोकन है सरो बंदनों से मुक्त होने के लिए देहिक नित्जातों से नस्टो मुहा बनो ये संसार के जितने भी दे के रिष्टे हैं इनसे नस्टो मुहा बनना है सरो बंदनों से मुक्त होना है तो जीवन मुक्ती को प्राप्त करना है तो दे के बंदनो